Hello friends, welcome back to my YouTube channel MT with Ali Raza. Friends, आज की वीडियो में हम एलन की और Allen bolt हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं कि कौन से बोल्ट पे कौन सी एलन की लगेगी, इस वीडियो में हम वो सीखेंगे और उस फार्मूले के थ्रू हम समझेंगे कि कौन से बोल्ट पे हम आ, किस एलन की का इस्तेमाल करेंगे। एक सिंपल फार्मूला है, वो हम इस वीडियो में आ, सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। Friends, Allen bolt key size calculation formula. सबसे पहले हम बात करेंगे कि एलन की किस तरह बनाई जाती है। Allen key is manufactured from hardened and tempered chrome vanadium steel. Allen key जो है वो hardened and tempered chrome vanadium steel से बनाई जाती हैं विथ केमिकली ब्लैक फिनिश, जिनको केमिकली ब्लैक फिनिश किया जाता है, एंड चैम्फर एंड्स, और इनके एंड में चैम्फर एंड्स किए जाते हैं। इसका जो एंगल होता है एलन की का वो ऑलवेज 90 डिग्री का एंगल होता है, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर हम बोल्ट की बात करें तो कि बोल्ट को हम किस तरह नापते हैं, तो बोल्ट को ऑलवेज आप मेजर डायामीटर से ही नापते हैं। मींस के बोल्ट एम टू का है, एम थ्री का है। एम का मतलब होता है कि बोल्ट मैट्रिक थ्रेड में, एम एम थ्रेड में, ठीक है। और ऑलवेज बोल्ट को जो हम बोल्ट का साइज़ नापते हैं, जिस तरह आप इस पिक्चर में देख रहे हैं मेजर डायामीटर, मतलब वर्नियर को आप मेजर डायामीटर ही नापेंगे, आपको बोल्ट का साइज़ पता चल जाएगा कि ये बोल्ट कौन सा है। तो चलिए हम फर्दर डिस्कशन करते हैं कि कौन से बोल्ट पे कौन सी एलन की लगती है। सबसे पहले हम बात करेंगे एम टू और एम थ्री। मैंने आपको अभी बताया कि एम का मतलब होता है मैट्रिक थ्रेड, और यहाँ पे एम टू एम थ्री के बोल्ट के लिए कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे जिससे हम इनकी एलन कीज़ को फाइंड कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एम टू में से ज़ीरो पॉइंट फाइव माइनस करेंगे और एम थ्री में से ज़ीरो पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो हमें एलन की का साइज़ मालूम हो जाएगा। अभी हमने एम टू में से ज़ीरो पॉइंट फाइव माइनस किया तो वन पॉइंट फाइव की एलन लगेगी, और जबकि एम थ्री में से हमने ज़ीरो पॉइंट फाइव माइनस किया तो टू पॉइंट फाइव की एलन की लगेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये एम का मतलब बेसिकली होता है कि मैट्रिक थ्रेड, और एम टू जो है वो मेजर डायामीटर होता है बोल्ट का, ठीक है। तो ये इसका एम टू और एम थ्री के लिए फार्मूला है, माइनस करेंगे हम ज़ीरो पॉइंट फाइव तो उसकी एलन की का हमें साइज़ मालूम हो जाएगा। फर्दर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अब एम फोर, एम फाइव और M six, M four bolt के लिए, एम फाइव बोल्ट के लिए, एम सिक्स बोल्ट के लिए हम क्या फार्मूला इस्तेमाल करेंगे जिससे हमें उसकी एलन की का मालूम पड़ जाए। तो इसके लिए हम फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, इनमें से हम माइनस वन कर देंगे। अगर एम फोर है तो माइनस वन कर देंगे, एम फाइव है तो माइनस वन कर देंगे, एम सिक्स है तो माइनस वन कर देंगे। तो हमें इनकी एलन कीज़ फाइंड हो जाएंगी। एम फोर में से हमने माइनस वन किया तो थ्री एम एम की एलन की लगेगी, एम फाइव में से माइनस वन किया तो फोर एम एम की एलन की लगेगी, और एम सिक्स जो एम सिक्स का जो बोल्ट है उसमें हम माइनस वन करेंगे तो पाँच की एलन की उस पर लगेगी। फर्दर आगे डिस्कशन करते हैं हम। अब यहाँ पे एम एट के बोल्ट के लिए, एम दस के बोल्ट के लिए, एम ट्वेल्व के बोल्ट के लिए, एम फोर्टीन के बोल्ट के लिए, एम सिक्सटीन के बोल्ट के लिए हम कौन सी एलन की यूज़ करेंगे। तो इसके लिए जो फार्मूला है वो ये है कि यहाँ पे आपने माइनस टू करना है, ठीक है। एम एट से लेके एम सिक्सटीन तक आप माइनस टू करेंगे तो आपको एलन की फाइंड हो जाएगी कि इस पर कौन सी एलन की लगेगी, ठीक है। एम एट में से हम माइनस टू करते हैं तो उसको छः की एल की लगेगी, एम दस में से हम माइनस टू कर देंगे तो आठ की एल की लगेगी, एम ट्वेल्व में से हम माइनस कर देंगे तो दस की एल एल की लगेगी, एम फोर्टीन में से माइनस टू करेंगे तो बारह की एल की लगेगी, और एम सिक्सटीन में से आ, हम टू माइनस करेंगे तो फोर्टीन की एल एन की लगेगी, ठीक है। तो ये एक सिंपल फार्मूलेज हैं जिनको आप आ, याद करें तो बहुत ही आ, आसान हो जाता है किसी भी बोल्ट की एल एन की फाइंड करना। आगे डिस्कशन हम देखते हैं। अब यहाँ पे एम ट्वेंटी है और इसके लिए हम क्या फाइंड कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, तो इसके लिए सिंपल माइनस थ्री कर देंगे। एम ट्वेंटी का बोल्ट होगा तो माइनस थ्री करेंगे तो सेवनटीन एम एम की एल एन की इस पर लगेगी, और एम ट्वेंटी फोर का बोल्ट होगा तो इस पर हम क्या करेंगे, माइनस फाइव करेंगे तो हमें नाइनटीन की एल एन की लगेगी, ठीक है। अब यहाँ पे लास्ट में यहाँ पे पॉइंट टू रिमेंबर जो है वो वो ये है कि ऑलवेज आपने ये चीज़ याद रखनी है कि एम सोलह के बोल्ट को और एम एटीन के बोल्ट में फोर्टीन की एल एन की लगेगी, ये आपने याद रखना है ये पॉइंट। और एम ट्वेंटी और एम ट्वेंटी टू में सेवनटीन एम एम की एल एन की लगेगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी और कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं थी, सिंपल था। एम का मतलब होता है मैट्रिक थ्रेड, ठीक है। और बोल्ट को नापने का आपको मैंने बताया कि उसको ऑलवेज हम मेजर डायामीटर नापते हैं, ठीक है। जहाँ पे भी एम ट्वेंटी हो, एम थ्री हो, एम फोर हो, तो वो उसका जो क्या है मैट्रिक थ्रेड है। और जो, जो एल एन की जो फार्मूला था वो आपने इस वीडियो में सीखा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो नए दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और जो डिप्लोमा होल्डर हैं या फ्रेशर हैं, टेक्नीशियन हैं, उनके साथ भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।